आपको माहौल, एटमॉस्फेयर कैसा मिल रहा है, वो आपके सिलेक्शन का महत्वपूर्ण आधार होता है। सोचोगे तभी एग्जीक्यूट होगा, तभी इंप्लीमेंट होगा, अदरवाइज नहीं होगा।
दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, एक तो हमारी लाइफ का स्ट्रगल यानी संघर्ष।
ट्रिक्स होती है एग्जाम को क्रैक करने की, जिसमें आप आपका प्रेजेंटेशन अच्छा करके एक अच्छे नंबर, एक अच्छे स्कोर आप लेकर के आ सकते हो एग्जाम में।
गुड आफ्टरनून आप सभी को, कैसे हैं आप लोग सभी? बहुत बढ़िया, क्या बात है। मैं देख रहा हूं एकदम मुस्कुराहट चेहरे पर भरपूर है, जोश जुनून दिखाई दे रहा है, काफी एक्साइटेड हैं आप सब लोग आज के सेशन के लिए। तो सबसे पहले सिम्मी मैम आपका बहुत सारा धन्यवाद जो आप यहाँ पर आज समय दे रहे हैं, और पूरे winners institute की तरफ से आपका मैं स्वागत करता हूं। सभी शिक्षकगण जो यहाँ पे उपस्थित हैं और हमारे सभी नन्हे मुन्ने प्यारे विद्यार्थी जो यहाँ पर उपस्थित हैं, आप सभी का भी स्वागत। आज काफी सारी चीजें आप सीखेंगे। जनरली हम दो प्रकार के सेशंस करते हैं, या तो क्वेश्चन आंसर रखते हैं या फिर जो हमारे गेस्ट होते हैं पूरा वही आपसे बातचीत करते हैं। तो हमने सेकंड वाला ऑप्शन चुना है कि सिम्मी मैम आपसे कंटिन्यू आने वाले डेढ़ घंटे, दो घंटे, ढाई घंटे, जितनी देर भी जब तक लगेगा कि हाँ सब कुछ जो वो आपके साथ शेयर करना चाहती है वो होता है, तो वो सेशन रहेगा। दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, एक तो हमारी लाइफ का स्ट्रगल यानी संघर्ष, कि कैसे ये यात्रा शुरू हुई, क्या-क्या दिक्कतें आई, कैसे उनका हमने सामना किया और कैसे इस पद पे और इस चयन तक वो पहुंचे। एक साइकोलॉजी होती है कि जब आप सफल लोगों को सुनते हैं तो उस व्यक्ति ने अपने चालीस पचास साल के जिंदगी में जो सीखा है वो आपको एक किताब को चंद घंटे पढ़ने में सीखने को मिल जाता है। ऐसी जब आप किसी सफल व्यक्ति को सुनते हैं तो उन्होंने जितना भी अपना अनुभव लिया है वो अनुभव आपको कुछ चंद मिनटों में, चंद घंटों में आपको सीखने को मिलता है। और कहा जाता है ना कि आप जैसे लोगों को सुनते हैं, जिस प्रकार के लोगों को देखते हैं, जिस प्रकार के लोगों के बीच रहते हैं, वैसे आप बन जाते हैं। अब मैं चाहता हूं कि कार्यक्रम की बेला को आगे बढ़ाएं और फॉर्मली इसको कंटिन्यू करते हैं। Thank you.
सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं जब यहाँ पे अंदर आ रही थी तो आप लोगों ने बहुत सम्मान मुझे दिया, उसके लिए मैं आपकी बहुत बहुत आभारी हूँ। देखिए, आज आप सभी लोग स्टूडेंट हैं और मुझे सुनने के लिए आए हैं, तो मेरी कोशिश यही रहेगी कि आपके मैं दो मिनट भी जो है वो वेस्ट ना जाने दूं। तो आज हम एक कॉमन बात भी करेंगे और चूंकि मैं पीएससी एस्पिरेंट हूँ तो मैं उस एंगल से भी थोड़ा आपको बताऊंगी, ठीक है। देखिए क्या होता है कि मैं अपनी थोड़ी सी एक जर्नी जो है वो आपको बता दूं। ग्रेजुएशन कंप्लीट हुआ था और दो हज़ार चौदह में मैंने पीजी किया था एमएससी होलकर साइंस कॉलेज से, Indore की ही मैं रहने वाली हूँ। तो जब दो हज़ार बारह में ग्रेजुएशन कंप्लीट हुआ था तो तब मुझे करियर के बारे में कुछ भी नॉलेज नहीं था, है ना। अभी दो हज़ार तेईस चल रहा है, कुछ सोचा नहीं था कि कुछ बनना है, अधिकारी बनना है, कुछ नहीं सोचा था। मैंने तैयारी स्टार्ट करी थी आ, दो हज़ार सत्रह का एंडिंग था नवंबर दिसंबर, और जनवरी दो हज़ार अठारह में दो हज़ार सत्रह की प्री थी। तो एक दो महीने में तो कोई प्री निकलने से रही, नहीं निकला मेरा दो हज़ार अठारह वाला प्री। फिर दो हज़ार अठारह में ही अप्रैल में MPPSC का नोटिफिकेशन आया था असिस्टेंट रजिस्ट्रार का, सहायक कुल सचिव का, डीएवीवी में जो सहायक कुल सचिव होते हैं जिनकी आपकी मार्कशीट डिग्री पे साइन होती है। तो उस एग्जाम के लिए मुझे केवल तीन महीने का वक्त मिला था और चूंकि पीएससी की तैयारी में एक बेस बन चुका था मेरा, तो मैं उसके लिए एकदम पागलों की तरह लग गई। सुबह मैं जल्दी छह बजे उठती और मुझे ये था कि नौ बजे कैसे ना कैसे करके घर छोड़ना है, लाइब्रेरी जाना है, क्लास जाना है और बिल्कुल पढ़ना है। तो टिफिन वगैरह अपना सब बांध के, घर का काम करके और फटाफट से निकलती अपने स्कूटी से। मेरा घर इधर Indore में ही है, आने में आधा घंटा लगता है, तो मैं इधर भंवरकुआं में ही आके तैयारी करती थी। और फिर मैंने उसको पढ़ना स्टार्ट किया, सात बजे तक मैं बिल्कुल ईमानदारी से यहाँ पे पढ़ती थी और फिर अपने घर चली जाती थी, क्योंकि घर पे वो माहौल नहीं मिल पाता था टीचिंग का। तीन महीने तक मैंने बहुत ईमानदारी के साथ, बहुत रणनीतिक रूप से तैयारी की और उसका मैंने मेंस निकाला मेरे पहले अटेम्प्ट में और मात्र तीन महीने की तैयारी में। दो हज़ार उन्नीस की प्री मैंने दी, बहुत दिन तक तो मेंस ही नहीं हुई उसकी, एक डेढ़ साल तक तो। तो फिर सोचा कब होगी कब होगी मेंस, फिर मेंस हुई, कोविड का जब लॉकडाउन लगने वाला था उसके जस्ट पहले ही मेंस हुई थी। फिर रिजल्ट ही नहीं आया मेंस का। रिजल्ट भी आया तो आप सबको पता है कि वो एग्जाम जो थी वो बहुत लंबी खिंच गई, है ना, कई कारणों से बहुत ज्यादा लंबी खिंच गई। अब जाके उसका अभी रिजल्ट आया। तो फिर इतने में उन्नीस बीस की एग्जाम आई, उसके लिए फिर बहुत तैयारी की और फिर फाइनली जो है मैं वो सिलेक्ट हुई। जब नौ जून को रिजल्ट आया था दो हज़ार बीस की पीएससी का फाइनल, और उसमें लिस्ट में मेरा तीसरा नाम था, पूरे एमपी में थर्ड रैंक लगी थी। जब हम मेहनत करते हैं ना तो वो चीज जो है वो आपके काम में आती है।
तो वही मेरे साथ हुआ। फिर दो हज़ार ये उन्नीस का रिजल्ट आ गया, इससे कुछ ज़्यादा मुझे फर्क पड़ा नहीं क्योंकि वो मेरा फर्स्ट रिजल्ट था। अब मैं M P P S C की स्ट्रेटेजी के बारे में जो है वो पूरा डिस्कस आपसे करूंगी, तीन स्टेप में, प्री, मेंस और इंटरव्यू में। तो देखो क्या होता है कि जब आपका सिलेक्शन होता है ना, तो आपको माहौल, एटमॉस्फेयर कैसा मिल रहा है वो आपके सिलेक्शन का महत्वपूर्ण आधार होता है, है ना। बहुत सारे बच्चे बेचारे, उनको माहौल ही नहीं मिल पाता, एटमॉस्फेयर ही नहीं मिल पाता। अगर मान लो कि मेरे कंधों पर मेरे परिवार को कमा करके खिलाने की जिम्मेदारी होती तो क्या मैं इतना टाइम इस एग्जाम को दे पाती? एक प्योर स्टूडेंट है, इसका जो मेन एम है वो केवल स्टडी करना है और ये पढ़ने के लिए ही इंदौर आया है और ये बारह से चौदह घंटे तक पढ़ाई कर सकता है। ऐसे कितने स्टूडेंट हैं, ऐसे कितने स्टूडेंट हैं जो बारह से चौदह घंटे पढ़ाई कर सकते हैं? तो देखो ये सच है, ये सच है, ये वाली चीज थोड़ी कठिन है, लेकिन ये एक ही बार में सीधे सिलेक्शन तक पहुंचाती है और रैंक लगती है इसमें, रैंक, ठीक है ना। मैंने ये किया है, बारह से चौदह चौदह घंटे मैंने पढ़ाई की है ईमानदारी से, ठीक है ना। अभी मैं अपने नोट्स में बताऊंगी। एक ऐसे स्टूडेंट है जो प्योर तो है, जो बारह से चौदह घंटे पढ़ाई तो कर सकते हैं, लेकिन पढ़ना नहीं चाहते। उनको चाय सुट्टा बार पे चाय पीनी है, टिंकुस पर उनको पिज्जा खाना है, दोस्त का बर्थडे आया पार्टी करनी है। ऐसे में सबसे ज्यादा बच्चे परेशान होते हैं कि मैम कहाँ से पढ़े, कैसे पढ़े, हम तो पढ़ ही नहीं पा रहे मैम, हमको तो याद ही नहीं हो रहा है, प्री करें कि मेंस करें, कौन सी एग्जाम की तैयारी करें। तो वो ये बच्चे, हमेशा आपकी सोच बड़ी रखो। आप मैं बताओ, पटवारी भी अपने आप में एक बहुत अच्छी पोस्ट है, लेकिन अगर वो आप एकदम नीचे वाली पोस्ट को ही सोचोगे और खुदा ना खास्ता उसी में अच्छी तैयारी नहीं कर पाए तो क्या कुछ हाथ आएगा क्या? तो हमेशा सोच और सपने बड़े देखो। पैसे लगते हैं क्या सपने देखने में? पैसे लगते हैं क्या, है ना? आपको सपना आया कि आप किसी बड़ी रियासत के राजा हो, उस समय के लिए ही आपको बड़ी खुशी महसूस हुई, तो बताओ क्या हर्ज है? सोचोगे तब ही एग्जीक्यूट होगा, तब ही इंप्लीमेंट होगा, अदरवाइज नहीं होगा। देखो एक चीज होती है स्ट्रेटेजी, है ना। दो तरह के स्टूडेंट हैं, एक तो ये पूरे एकदम बिल्कुल भी फोकस नहीं है स्टूडेंट, एक स्टूडेंट है जो थर्ड कैटेगरी के हैं, इनको बेचारों को थोड़ी जॉब भी करनी है क्योंकि थोड़ी परेशानी है, और उसके साथ में इनको स्टडी भी करनी है, ठीक है। तो आज मैं इन दो स्टूडेंट पे ही जो है वो बात करने वाली हूँ, ठीक है। ये वाले स्टूडेंट या तो इधर आ जाओ आप <laughs> और इधर आ जाओ, ये ये रहोगे तो मैं बात भी कर लूंगी ना, हमेशा परेशान रहोगे बच्चों, ठीक है ना। तो अभी हम इधर और इधर बात करने वाले हैं। कोई भी एग्जाम की हम तैयारी स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहली जो इंपॉर्टेंट चीज होती है वो होती है हमारा सिलेबस।
ठीक है, वो होता है हमारा सिलेबस। ठीक है, तो सिलेबस हमेशा आपके पास होना चाहिए, चाहे आप MPPSC की तैयारी करो, चाहे आप यूपीएससी के स्टूडेंट हो, चाहे व्यापम की किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो उसका सिलेबस आपके पास में होना चाहिए, चाहे आप एसएससी के स्टूडेंट हो तो उसका सिलेबस जो है वो आपके पास होना चाहिए। दूसरा ये, उस एग्जाम का जो भी ओल्ड क्वेश्चन पेपर है वो आपने सॉल्व करा होना चाहिए, उसकी भी हार्ड कॉपी आपके पास में होनी चाहिए। ये दो आपकी सफलता की पहली सीढ़ी है। अगर ये नहीं है आपके पास में तो आप आज ही इसको करें। बात कर लेते हैं प्रीलिम्स की। प्रीलिम्स में दस यूनिट है। पहली यूनिट में आपका एमपी की हिस्ट्री है, दूसरी यूनिट में भारत की है। अब आपने क्या किया कि पढ़ना स्टार्ट किया पहली यूनिट से और उठा लिया हिस्ट्री एमपी का, और फिर घोट मार रहे हैं, एकदम रट्टा मारे जा रहे हैं, पर आपने पेपर उठा के नहीं देखा। अभी आप पेपर उठा के देखिए, है ना, पेपर जब तक उठा के नहीं देखेंगे तब तक आपको एग्जाम का टेस्ट और एग्जाम की डिमांड पता नहीं चलेंगी कि कहाँ से ज्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस उठ रहे हैं, है ना। तो ये इसलिए मैंने आपको बोला कि आप पेपर देखिए। तो सबसे पहले आज घर जाके आपको आपका एक टाइम टेबल बनाना है। टाइम टेबल शुरुआत में आप छह घंटे सेल्फ स्टडी को दो, ऐसा टाइम टेबल बनाओ। युद्ध के आपको पूरी ट्रेनिंग दी जाती है। ये एग्जाम क्या है, एक युद्ध है और आप इसके योद्धा हो, और आपकी जो तैयारी है, आपके नोट्स है, वो क्या है, आपके हथियार हैं। ठीक है, तो युद्ध को आपको जीतने के लिए हथियार को धार देना पड़ेगी ना। हथियार आपको क्लास से अलॉट हो गए, किसी बच्चे को क्लास से अलॉट नहीं होते, मतलब वो कोचिंग नहीं कर पा रहा बेचारा, उसकी आर्थिक स्थिति ऐसी नहीं है, तो उसको ये सत्तर प्रतिशत तैयारी भी खुद ही करनी है, उसको स्टडी मटेरियल भी खुद ही जुटाना है। आप लकी हो कि आप क्लासेस में आते हो, आपके माँ बाप इतना फीस जो है वो दे रहे हैं आपके लिए। चार के बाद में उसको चार से थोड़ा इनिशियल बढ़ाएं, छह घंटे, फिर छह से आठ घंटे आप सेल्फ स्टडी को दें। फिर आप देखें कि यार ओल्ड क्वेश्चन पेपर में कैसे कैसे प्रश्न आ रहे हैं, उस हिसाब से आप अपने नोट्स जो है उसको प्रिपेयर करना तैयार करें। बात करती हूँ MPPSC प्री की, तो MPPSC प्री में नोट्स बनाने पर इतना ज्यादा ध्यान नहीं दिया जाता क्योंकि प्रीलिम्स हैं, फैक्चुअल चीजें आती हैं, लेकिन उसमें कुछ कंफ्यूजिंग वाले जो चैप्टर होते हैं और जिनसे बहुत ज्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं, तो उस उन पर्टिकुलर टॉपिक के आप नोट्स बना सकते हैं। ठीक है, बाकी जो सारी चीजें हैं आप आपके क्लास नोट से ही उसको पढ़ें। अब प्रीलिम्स निकालने के लिए स्टडी मटेरियल क्या हो, कैसे करें, तो देखो एक तो आपके क्लास नोट होंगे, ठीक है, जो क्लास में आपको टीचर ने पढ़ाया होगा वो आपके पास होंगे, है ना। लेकिन क्या होता है कि वो सत्तर प्रतिशत है, अभी मैंने आपको बताया ना वो कितना है, सत्तर प्रतिशत। इसका ये मतलब कतई नहीं है कि तीस प्रतिशत टीचर को नहीं आया तो उसने आपको नहीं पढ़ाया, ठीक है ना।
तीस प्रतिशत क्या होता है, आपको लगाने पड़ते हैं एक्स्ट्रा एफर्ट। क्या लगाने पड़ते हैं? एक्स्ट्रा एफर्ट्स, क्योंकि extra efforts is equal to extra marks, है ना, to get select in the examination. अगर सभी लोग लोक सेवक बन जाते तो आज हमको टाटा, अंबानी ऐसे लोगों के नाम सुनने को नहीं मिलते। तो देखो हमने टाइम टेबल बना लिया है, अब हमारे पास में सेल्फ स्टडी का समय है। इस टाइम टेबल को आप दो दो घंटे के स्लॉट में बांट दो, बीच में तीस मिनट का ब्रेक ले लो, फिर से दो दो घंटे के स्लॉट में इसको बांट दो। बारह घंटे हो गए हैं, किसी को ज्यादा लग रहे हैं तो कम कर सकते हैं अपने अपने हिसाब से, है ना। किसी की लर्निंग कैपेसिटी स्लो है तो वो तीन तीन घंटे का कर सकता है कि भैया मैं दो घंटे में एक सब्जेक्ट को नहीं दे पाऊंगा तो मैं तीन घंटे का दूंगा, तो नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स कम हो जाएंगे एक दिन में। तो ये करो, इससे क्या होगा, बोरियत महसूस नहीं होगी, ठीक है ना। तो ये टाइम टेबल आपका बना होना चाहिए। इसमें मैंने पहले बताया था सिलेबस, है ना, दूसरा बताया था ओल्ड क्वेश्चन पेपर, तीसरा आपका टाइम टेबल हो गया, है ना। चौथा आपका क्या हो गया, जब आपने प्री की पढ़ाई करी उसका तरीका मैंने आपको बताया, समय मैंने आपको बताया, और उसके बाद में सेल्फ इवैल्यूएशन मतलब ऑब्जेक्टिव लगाना, ठीक है। जब आप इतना कर लेते हो तो डेफिनेटली आप एक अच्छे स्कोर को एग्जाम में ला सकते हो। मेंस की तैयारी भी प्री के साथ साथ होती है। जैसे अब वो कब होगी, जैसे जब आप कोचिंग क्लास कर रहे हो करते हो ना, पाँच चार पांच घंटे की क्लास करते हो, तो अब आपको साथ साथ में मेंस के नोट्स भी बनाने पड़ते हैं। ये नोट्स बना रहे हो मतलब आप आपके हथियार को तैयार कर रहे हो, क्योंकि मेन जो युद्ध है आपका वो आपको लड़ने के लिए जाना है, और युद्ध में अगर आपके हथियार आपके नोट्स नहीं हुए तो आप नहीं जा पाओगे, ठीक है। देखो डायग्राम तो देख के समझ में आ गया होगा, एमपी का मैप बना है और सारी की सारी नदियां एक नजर में है, और वहां पे उनका उद्गम लिखा हुआ है कि कौन से जिले से निकली है और कौन सी पहाड़ी से निकली है, और उसका अवसान बताया गया है, क्योंकि नदियों का जो टॉपिक है वो उससे उसके बिना पेपर ही नहीं बनता। आपने देखा हर बार क्वेश्चन आता है। अभी मैंने आपको नदियों का डायग्राम बताया, अब देखो ये नदियां यहाँ पे डिटेल में है। डायग्राम से क्या हुआ, हर चीज को डायग्राम से पढ़ो, ठीक है ना। डायग्राम से पढ़ने का ये है कि आपके माइंड में जब वहां पे चार ऑप्शन आप एग्जाम में देखते हो तो दो तो एलिमिनेट हो जाते हैं, पर वो बारह जो बजवाते हैं ना वो दो ऑप्शन रहते हैं, ठीक है, उसमें कंफ्यूजन होता है। तो कंफ्यूजन को रोकने के लिए हम क्या करते हैं, ऑब्जेक्टिव लगाते हैं, टेस्ट पेपर सॉल्व करते हैं, और जब हम किसी चीज को डायग्रामेटिकली पढ़ते हैं ना तो वो चीज हमको एग्जाम में क्लिक होती है वहां पे। तो ज्यादा से ज्यादा डायग्राम और फ्लो चार्ट के माध्यम से आप अपने नोट्स बना करके पढ़ो। अब इतने तक में आपको कुछ मुझसे पूछना है जो मैंने प्री का बताया है, तो आप पूछिए मुझसे।
मैम, मेरा क्वेश्चन ये है कि जैसा मेरा प्रीलिम्स कंटिन्यू नहीं निकल रहा है twenty twenty one twenty three, तो मेरी जो सिली मिस्टेक्स होती है, जो फर्स्ट क्लिक होता है वो मैं मतलब क्लिक नहीं करके सेकंड वाला क्लिक कर पाती हूँ, मतलब फर्स्ट नहीं हो पाता है, तो मेरे आठ दस क्वेश्चन गलत हो रहे हैं, तो उससे मैं बाहर हो रही हूँ, बाकी मैं पढ़ाई पूरी कर रही हूँ।
अभी अभी ये इस वाली प्री में कितने आ रहे हैं?
इसमें मेरे सेवेंटी टू आ रहे हैं,
सेवेंटी टू आ रहे हैं। देखो सेवेंटी टू आ रहे हैं मतलब बंदी पड़ती तो है यार, है ना।
तो आठ दस क्वेश्चन।
<laughs> जैसे चालीस पचास आते तो हम मानते कि यार पढ़ाई नहीं की है, लेकिन सत्तर बहत्तर नंबर आ रहे हैं, एक दो नंबर से रहना मतलब पढ़ते तो हैं। अब कुछ ना कुछ कमी वहां पे रह जा रही है, है ना। तो अब जैसे वो बता रहे हैं मुझे कि मैम कंफ्यूजन होता है ना लास्ट के दो में, और हमेशा गलत वाला लग जाता है, है ना, बदल देते हो आप आंसर को।
हम्म।
तो एक चीज याद रखना कि आ, क्या होता है एग्जाम में जब हम देने के लिए जाते हैं ना, तो एग्जाम को क्रैक करने के भी कुछ हैक्स होते हैं, है ना। कि जैसे आ, मेरे सर हमेशा बोलते थे कि जब आपको दो ऑप्शन में कभी कंफ्यूजन हो ना, तो जो पहले आपके माइंड में क्लिक हुआ है उसी को लगाओ, बाद में उसको बदल के मत आओ, है ना। ये बात नाइन्टी परसेंट सही बैठती है, दस परसेंट की मैं गारंटी नहीं लेती, <laughs> ठीक है ना। तो ये आप चीजों को फॉलो करो। दूसरा, आप कहीं ना कहीं या तो प्रैक्टिस टेस्ट नहीं लगा रहे हो, इस कारण से ऐसा हो रहा है। लगाते हो आप?
मैम एक्चुअली आपने जैसे सेकंड पॉइंट बताया था कि जॉब के साथ, तो वही प्रॉब्लम है कि थोड़ी सी फाइनेंशियल प्रॉब्लम थी, इसलिए मैंने टेस्ट नहीं लगाया।
अच्छा अच्छा, टेस्ट नहीं लगाए थे आपने इसलिए, है ना। तो देखो मैंने पकड़ ली बात यहाँ पे, क्योंकि मैंने जो चीजें हैं वो मैंने खुद ने झेली हैं, है ना। तो बैठ जाओ मैम आप। तो क्या होता है कि अब जॉब है चूंकि, है ना, तो थोड़ा सा एग्जाम टाइम पे क्या करो, या तो जॉब से थोड़ी सी छुट्टी ले लो, है ना, और थोड़ा एक्स्ट्रा एफर्ट लगाओ यार, नींद को मारना पड़ेगा, क्योंकि सो के तो आपकी जिंदगी के दिन ही कम हो रहे हैं, घंटे ही कम हो रहे हैं, है ना। एक बार आप लपक के जग लो, फिर वो एक बोलते ना यार कि आज इतनी कड़ी मेहनत कर लो, अपनी नींद मार लो, तो आगे आने वाली जो जिंदगी है ना वो आपकी बहुत अच्छी हो जाएगी। तो थोड़ा सा मैम एक्स्ट्रा एफर्ट लगा के, और ये आपको जो बताया तरीका आप लगाएं, ऑब्जेक्टिव वगैरह, और ज्यादा से ज्यादा रिवीजन करें, इस तरीके से आप नोट्स बनाएं तो होगा।
Good afternoon ma'am.
Good afternoon.
Ma'am मैं ये पूछ रही हूँ कि जैसे कि अभी हमने स्टार्ट किया प्रिपरेशन, अभी बिगिनर है हम, मतलब अभी स्टार्ट किया है, तो मतलब कैसे पढ़ने की कंसिस्टेंसी बनाए और कैसे मतलब रेगुलर पढ़े हम उस चीज़ को। जैसे कि आपने बोला कि बारह से चौदह घंटे, तो हम मतलब
वो बारह से चौदह घंटे के पहले क्या बोला, चार घंटे बोला घर पे जाके सेल्फ रिवीजन करना, है ना।
हाँ, मैं वो जैसे मैम पढ़ते हैं ना तो कभी एकदम फोकस नहीं हो पाते, मतलब वो ओवर थिंकिंग हो जाती है कि क्या होगा, कैसे होगा।
देखो ओवर थिंकिंग यार होगी, क्योंकि सब कोई रोबोट तो है नहीं, है ना, सबको डर लगता है।
हाँ।
जब मैंने तैयारी स्टार्ट की थी तो मुझे भी डर लगता था कि यार सिलेक्शन होगा कि नहीं, इतनी बड़ी एग्जाम की ऐसे तैयारी कर रहे हैं, तो वो डर सबको लगता है। थोड़ा आप मेडिटेशन का सहारा ले सकते हो, और मैं अपने पर्सनली अनुभव बताऊं, अगर आपको अच्छे लगते हो तो आप प्लीज उसको करना। मैं सरस्वती वंदना आज भी करती हूँ, सिलेक्शन के बाद भी करती हूँ, उससे मुझे एक आत्मिक शक्ति मिलती है।
तो ये चीजें जो हैं ये आपको डर लगना, है ना, घबराहट होना, एंजाइटी होना, इन चीजों से आपको बचाती है। आप दस मिनट गहरी सांस ले लीजिए करें सुबह, थोड़ा दस मिनट टहल लिया करो प्रकृति के बीच में, तो आपको देख करके थोड़ा अच्छा लगता है। ये मैं फालतू बकवास बातें नहीं बता रही हूँ, ये मैं करती थी।
P S C students.
Good afternoon ma'am. Ma'am मेरा
एक एक माइक थोड़ा पीछे भी ले जा सकते हैं, नहीं तो बेचारे पीछे वाले बच्चे रह जाएंगे, है ना, सारे इधर से ही आ रहे क्वेश्चन। हाँ,
मैम मेरा क्वेश्चन था कि जैसे कि मैं एक इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट हूँ।
हम्म
मैम स्टार्टिंग से ही रहता है कि हम इंग्लिश मीडियम में ही प्रैक्टिस करते हैं, पर हमारा जब फिफ्थ और सिक्स पेपर आता है हमें हिंदी में लिखना है, वो स्पीड हमारी बन नहीं पाती हिंदी में ना, वो थॉट्स आ, आ पाते हैं माइंड में, तो हम उसको कैसे टैकल करें?
हम्म हम्म देखो, ये इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए बहुत इन्होंने पीड़ादायक प्रश्न पूछ लिया है ना। मेरी एक फ्रेंड का भी अभी इसी कारण से सिलेक्शन रुका, मेरे को भी बहुत दुख हुआ यार। तो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे ना बेचारे पांचवें पेपर में और छठे पेपर में मात खा जाते हैं, क्योंकि हिंदी में उनको लिखना पड़ता है और इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों की इतनी अच्छी हिंदी की राइटिंग भी नहीं आती और उनकी मात्राओं की स्पेलिंग बहुत ज्यादा होती है। तो ऐसे बच्चे क्या करें, भंवरकुआं पे ही कहीं पता कर लेना, तीन चार दिन की एक हिंदी राइटिंग की क्लास होती है, तीन चार दिन में वो पूरी क्लास में आपको सिखा देंगे अच्छे से हिंदी लिखना, एक तो वो आप कर लेना। फिर दूसरी बात यह है कि हिंदी के आप आर्टिकल पढ़ें, क्योंकि आपको ऐसे लिखना है ना, तो नई दुनिया की जो आपके एडिटोरियल आते हैं वो बहुत अच्छे आते हैं नई दुनिया अखबार के। वो एडिटोरियल मैं the Hindu the Jansatta ये नहीं पढ़ती थी बिल्कुल भी, क्योंकि मैं M P P S C कर रही हूँ तो मैं उसके हिसाब से पढ़ती थी, है ना। तो बच्चे को बोल, बोला जाता है कि द हिंदू पढ़ो, जनसत्ता पढ़ो, ऐसा नहीं है, इतने सारे पढ़ेगा पागल हो जाएगा। अरे शुरुआत करो, नई दुनिया पढ़ो, उसके एडिटोरियल पढ़ो, ठीक है ना। उसके अंदर कोई भी ऐसा टॉपिक आपको मिल रहा है तो उसके सिर्फ की की पॉइंट लिख लो और एक अलग से आप कॉपी उसको बना लो। अब मेंस की बात हम कर रहे हैं तो मेंस में भी क्या है कि आपको दो चीजें, पहली क्या सिलेबस और दूसरा क्या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। अब यहाँ पे तीसरी चीज कंपलसरी हो जाती है और वो क्या, सेल्फ नोट्स। देखो मेंस के नोट्स बनाना है तो मेंस के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर बिना छुड़ाए मत बनाना, है ना, नहीं तो कहाँ का क्या बना लोगे, डबल बनाने पड़ेंगे, ठीक है ना। तो जैसे प्रश्न पूछे जाते हैं उसी के हिसाब से आपको हर एक टॉपिक को मेंस में लिखना है। आपका सिलेबस आपके पास है, जो भी टॉपिक उसमें दिया है उसके हिसाब से आपको लिखना है। मेंस के आ, कुछ ट्रिक्स होती है एग्जाम को क्रैक करने की, जिसमें आप आपका प्रेजेंटेशन अच्छा करके एक अच्छे नंबर, एक अच्छे स्कोर आप लेकर के आ सकते हो एग्जाम में। देखो ये इकोनॉमिक्स वाले पोर्शन के मेंस के नोट्स हैं, तो इसमें देखो बहुत शॉर्ट में लिखा है कि विदेशों से प्राप्त ऋण या अनुदान जो किसी देश के आर्थिक विकास में सहायक होता है, बस इतना लिखा, उसमें समझ में आ गया कि ये विदेशी पूंजी का मतलब होता है। अब इसकी आवश्यकता के क्या कारण है, है ना, उसके प्रकार क्या है, ठीक है। तो ये नोट्स है, ये नोट्स आप ऐसे बनाएं। तरीका समझ में आ गया आपको?
नमस्ते मैम।
नमस्ते, thank you.
जैसे मैडम अभी अट्ठाईस अप्रैल तो प्रीलिम्स आने वाला है, है ना?
हम्म
और उसके बाद में जुलाई में मेंस होने वाला है।
हम्म नहीं नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं।
थोड़ा बोलने में परेशानी है।
दो हज़ार चौबीस के प्री की तैयारी कर रहे हो?
तो हाँ, तो अभी जो लास्ट में हमारा मेंस चल रहा है, है ना?
हाँ
तो उससे पहले अभी मेंस पहली बार ही फर्स्ट बार ही पढ़ रहे हैं।
हाँ, फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो आप?
हाँ, और अट्ठाईस अप्रैल से अभी प्रीलिम्स है, उसके बाद में जुलाई में मेंस है।
हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म
तो अभी हमारी रणनीति क्या होना चाहिए, जो प्री और मेंस है तो दोनों को समान है, हम कैसे कवर करें?
हम्म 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 है ना, प्री के बाद में आपको मेंस भी है और मेंस निकालना है, ज्यादा टाइम बर्बाद आपको नहीं करना है। तो क्या होता है कि प्री और मेंस को आपको साथ साथ लेके चलना पड़ेगा।
यही।
जैसे देखो, अभी प्री की एकदम इनिशियल लेवल पे तैयारी कर रहे हो तो जो भी आप टाइम दे रहे हो वो हंड्रेड परसेंट है, है ना आपका। जैसे आप मान लो कि आठ घंटे देते हो तो उसको आठ घंटे को हंड्रेड परसेंट मानो, सिक्सटी परसेंट टाइम आप प्री को दो और फोर्टी परसेंट टाइम आप मेंस को दो और उसके नोट्स बनाओ। जैसे जैसे प्री आपकी आगे आती जाएगी, जैसे प्री का दो महीना बचा तो फिर प्री को हंड्रेड परसेंट टाइम आपको देना पड़ेगा, ठीक है ना। और क्या होगा कि जब फिर प्री आपकी चली जाती है, आपको ऐसा लगता है कि यार आपके नंबर संतोषजनक हैं, तो फिर आपको पूरा दिन रात सब कुछ छोड़ के, पूरी दुनियादारी छोड़ करके आपको मेंस की तैयारी में लगना पड़ेगा दस से बारह घंटे। अगर आपको वन शॉट में कि प्री क्वालिफाई हुई और वन शॉट में आपको मेंस जो है वो निकालनी है तो।
नमस्ते मैम। नमस्ते मैम।
नमस्ते।
मैम जैसे अपना जो थ्री मार्कर वाले आंसर रहते हैं और फाइव मार्कर वाले, इसमें शब्द सीमा दी गई है दस शब्द आदर्श शब्द सीमा, और इसमें लिखा एक या दो पंक्ति में उत्तर दीजिए, तो अपन तीन पंक्ति भी यूज कर सकते हैं उसके लिए।
हम्म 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 जितनी पंक्तियां है ना लिखने के लिए जगह, वो पूरी भर दो।
ऐसे ही उसमें फाइव से पाँच से छह लाइन यूज कीजिए, मतलब फाइव मार्कर में, तो उसमें नौ लाइन
हाँ हाँ, पूरी पूरी लाइनें भर के आओ। शब्द सीमा ये आपका देखना काम नहीं है, आपको तो जितनी लाइन लिखी है ना वो आपको पूरी भर के आनी है।
जितना दिया है पूरा भर के आना।
जितनी लाइनें दी है सब में वहां पे जगह दी है ना आपको, थ्री मार्कर के लिए थ्री लाइन दी है तो पूरी भर के आओ। पर अब उसमें कोई छोटा क्वेश्चन आ गया फैक्चुअल, जो एक ही शब्द में आंसर आपका कंप्लीट हो रहा है, जैसे अभी मैंने लोक सेवा दिवस वाला बताया था, तो वो पूरा उसको आपको लिख के आना है, ऐसे करना है।
गेट लगा दीजिए, गेट लगा दीजिए।
मतलब क्वेश्चन की प्रकृति के हिसाब से आपको आंसर देना है, ठीक है। और जितनी जगह है वो तो पूरी फुल यूटिलाइज करनी है फाइव मार्कर और इलेवन मार्कर में।
और मैम जैसे आपने फ्लो चार्ट वाला बताया, फ्लो चार्ट में जैसे पांच नंबर में कोई भी कारण पूछे या कुछ भी पूछा, फ्लो चार्ट बनाया, बीच में कारण लिखा और आजू बाजू बता दिए, पांच जितने कारण बता सकते थे आठ कारण नौ कारण बता दिए, उनकी डिटेल डिटेलिंग करना भी जरूरी है क्या
हम्म हाँ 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 बिल्कुल। तो उ, उसकी हेडिंग हेडिंग मत लिखो, उसकी डिटेलिंग के फॉर्म में ही आपको दो दो तीन तीन लाइन में लिखना पड़ेगा, इसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। मैं अपनी कॉपी डाल दूंगी तो आप उसको देख के थोड़ा प्रैक्टिस करना पड़ेगा, है ना। आप भी कोई सोच रहे हैं कि मेन चल रहा है उसी में फर्स्ट टाइम में अप्लाई कर दे, नहीं, आपको पहले उसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी थोड़ी घर पे।
मैम? उनकी डिटेलिंग नीचे से भी करनी पड़ती मतलब अलग।
हाँ, उसकी डिटेलिंग नीचे भी आपको करनी पड़ेगी और इसमें थोड़ा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है ना। मैं अपनी कॉपीज जो है वो या तो सर को प्रोवाइड करा दूंगी या मैं अपने इंस्टाग्राम पे डाल दूंगी, तो आप उसको देख लेना।
तो मैम जैसे पांच नंबर वाला क्वेश्चन है उसमें भी डिटेलिंग कैसे कर सकते हैं मैम, उतना जगह नहीं रहेगी स्पेस।
ठीक है, अभी आप मेरे से क्लास के बाहर मिलना, मैं आपको बताती हूँ। ठीक है, चलो
आ, बच्चों से निवेदन है कि दो मिनट रुक जाइए, बस समापन होने वाला है, तो आप दो मिनट बैठ जाइए, प्लीज बैठ जाइए आप लोग।
चलिए, अब समय हमारे पास में कम है और प्रश्न बहुत ज्यादा है बच्चों।
Thank you so much ma'am, thank you so much,
Ma'am last question.
हाँ हाँ, पूछिए पूछिए।
मैम मैं पूछ रही थी, जैसे आपने इंट्रो बता दिया, आ, बीच का बता दिया कि फ्लो चार्ट वगैरह, कंक्लूजन में क्या डालना है, थोड़ा सा ये क्लियर कर देंगे।
देखिए, कंक्लूजन का मैं बता देती हूँ, एक एग्जांपल से मैं बताती हूँ। कंक्लूजन आपका इतना अच्छा होना चाहिए क्योंकि कंक्लूजन पढ़ के वो आपको नंबर देगा। जैसे मान लीजिए उसने हड़प्पा सभ्यता के नगर नियोजन पे कोई प्रश्न पूछा है, तो आप क्या बताएंगे कि वर्तमान जो स्मार्ट सिटी अवधारणा है वो हड़प्पा का ही संबंधित रूप है, मतलब आज से तेईस सौ पचास से सत्रह सौ पचास वर्ष पूर्व ही पूर्व ही ये चीजें आ गई थी। तो जब आप एकदम अलंकृत करके और उसको निष्कर्ष में वर्तमान से जोड़ करके आपका आपका निष्कर्ष बनाते हो ना, तो एक बहुत अच्छी मार्किंग जो है वो आपको वहां पे मिलती है। तो कंक्लूजन तीन से चार लाइन का हो, उसमें हमको सकारात्मक रूप से उसको एंड करना है। सरकार ने उसके लिए कोई सी पहले से योजना बना रखी है या कोई नीति बना रखी है या कोई ऐसा डेटा है, तो वो आपको कंक्लूजन में डालना है और फिर आपके कंक्लूजन को आपको एंड करना है। वर्तमान से जोड़ते हुए एक सकारात्मक कंक्लूजन आपका होना चाहिए। कंक्लूजन पढ़ के ही वो आपको नंबर देता है, तो कंक्लूजन में उसको एकदम मजा आ जाना चाहिए पढ़ के कि मतलब क्या बात लिख दी है ये। ठीक है, okay,
thank you so much ma'am. Ma'am आपके समय के लिए ma'am please please sit down
thank you so much sir. देखिए, मैंने संघर्ष किया है तो मैं एक हर विद्यार्थी की जो तकलीफ है उसको समझ सकती हूँ कि कितना प्रेशर रहता है फैमिली वालों का और कितना बर्डन रहता है। तो ये सारा प्रेशर झेलते हुए ही एक बच्चे को तैयारी करना पड़ती है। और अगर आप आज के समय में किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ना, तो वो अकेले आपकी एग्जाम नहीं होती है। आपके त्याग, आपके बलिदान, आपके संघर्ष, मतलब हर तरीके से आपको ठोक बजा बजाया जाता है। और M P P S C के इंटरव्यू में तो ये होता है कि मतलब पंद्रह मिनट में वो डिसाइड कर लेते हैं इंटरव्यूअर कि हमको स्वर्ग में भेजना है कि नर्क में भेजना है, मतलब अच्छे नंबर देना है या बाहर करना है कैंडिडेट को। तो मतलब लक भी साथ सारी चीजें चलती हैं, पर सफलता जो मेहनत है वो वो चाबी है जो आपकी किस्मत के दरवाजे खोल देती है। यह आपकी वो ताकत है बच्चों कि वो आपको बहुत बुलंदी तक, बहुत ऊंचाई तक पहुंचा सकती है, लेकिन उसका आप मजाक मत बनाइए, नहीं तो वो आपका बना देगी। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आप सभी के उज्जवल भविष्य की कामना करती हूँ और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ कि आप लोगों ने मुझे सुना। बहुत बहुत धन्यवाद।
ma'am, thank you so much ma'am, thank you so much ma'am. इस पल को यादगार बनाने के लिए संस्था की ओर से एक स्मृति चिन्ह आपको, Shri Aditya sir please sir आइए, जोरदार ताली हो जाए।